Hello friend, welcome to export import learning channel. आज के सेशन में हम जानेंगे EGM, export general manifest. So EGM होता क्या है, जब हम गुड्स को Export करते हैं, ठीक है, तो जो डिटेल्स ऑफ गुड्स होती है वो हम सबमिट करते हैं। एक तो custom को करते हैं, दूसरा शिपिंग लाइन और एयरलाइन को करते हैं। तो होता क्या है, जब हमारे गुड्स Export होते हैं तो जो प्री इनिशियल डाटा हम custom को देते हैं वो होता है बाय चेकलिस्ट। तो वहां पे हमारे सीएचए जो कमर्शियल इनवॉइस के बेस पे जो हमारे गुड्स की डिटेल्स होगी, importer name, exporter name, port of loading, port of discharge, इसके अलावा आइटम डिस्क्रिप्शंस, ये सारी डिटेल custom में सबमिट करेगा थ्रू चेकलिस्ट। उसके बाद चेकलिस्ट अप्रूव होने के बाद ये शिपिंग बिल नंबर जनरेट हो जाएगा, तो वो फाइनल हो जाएगा। इसके बाद अगर इस दूसरी साइड की अगर बात करें तो हम दूसरी डिटेल्स देते हैं shipping line instruction, shipping line को या फिर एयरलाइन को। तो ये भी एक फॉर्मेट होता है शिपिंग लाइन का, उसमें हमें डिटेल्स सब फीड करके शिपिंग लाइन को देनी पड़ती है, जिसमें सीएचए हमारी हेल्प करता है। सीएचए बीच में रहता है, वो हमें फॉर्मेट देता है, उसको फिल करके हम देते हैं। तो उसमें भी डिटेल सेम ही होती है, जो कमर्शियल इनवॉइस पे डिटेल्स है वो सेम की सेम डिटेल हमें शिपिंग लाइन इंस्ट्रक्शन में फिल करके देनी है। इसके बाद आ, होगा क्या, जब हमारे गुड्स Export हो जाएंगे प्लांट से या फैक्ट्री से, तो ट्रांसफर ट्रांसपोर्टर के थ्रू ये पहुंचेंगे आईसीडी में या फिर एयरपोर्ट पे। तो वहां पे क्या होगा, गुड्स का एग्जामिनेशन होगा। तो जो डिटेल्स हमने चेकलिस्ट फाइल करते थे, हम सीएचए के थ्रू सबमिट की थी ईडीआई में या custom custom में, तो अब यहाँ पे क्या होगा, जो फाइनली शिपमेंट एग्जामिन होगी और वहां पे जो इंस्पेक्टर उसको चेक और वेरीफाई करेगा, तो वहां से कुछ और डिटेल्स अपडेट हो जाएगी, तो वो फिर शिपिंग फाइनल प्रिंट जो होगा ना शिपिंग बिल का, उसमें रिफ्लेक्ट करेगी। तो वो डिटेल्स जो होगी, वो डिटेल्स उस पर क्या क्या हो सकती है, कंटेनर नंबर हो गया एक तो, क्योंकि कंटेनर नंबर हम पहले तो चेकलिस्ट फाइल करते हैं तो देते नहीं है, तो जो कंटेनर नंबर होता है वो आ, जब शिपमेंट एग्जामिनेशन होती है उस टाइम सबमिट होता है custom के सॉफ्टवेयर पे। और दूसरा चीज जीएसटी नंबर हो गया, तो इस टाइप की चीजें वहां से सब सबमिट होती है, या फिर टैक्स इनवॉइस नंबर, ये वहां से होती है। अब दूसरी चीज हमें बात हम कर रहे हैं EGM की, तो EGM की तरफ अगर आते हैं तो जब हमारी ये डिटेल सबमिट हो जाती है तो जो कैरियर है हमारा, शिपिंग लाइन या एयरलाइन, वो क्या करेगी, जो हमने शिपिंग लाइन इंस्ट्रक्शन दिए थे उनको, उसके बेसिस पे एक Export जनरल मैनिफेस्ट जनरेट करेगी और ये डेटा वो देगी custom को। ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ EGM का मतलब अगर समझें तो जो हमारा कैरियर है, शिपिंग लाइन या एयरलाइन, वो जो डिटेल्स हमने उनको दी थी वो ये डिटेल्स custom को देगा।
तो custom को जब ये डिटेल देगा तो इसे कहते हैं Export जनरल मैनिफेस्ट। वो जनरेट होता है एक पेपर शिपिंग लाइन के लेटरेट या उसके पेपर पर, तो वो वो आपका होता है EGM. अब होता क्या है, दोनों तरफ से हमने डिटेल दे दी है। इंपॉर्टेंस यहाँ पे हमारा है कि हमने दोनों को क्या डिटेल्स दी है। अगर दोनों के डिटेल्स में मिसमैच है तो वहां पे EGM ERROR आ जाएगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमने जब चेकलिस्ट फाइल की थी उस टाइम हमने गुड्स डिस्क्रिप्शन थोड़ी सी डिफरेंस दे दी, स्पेलिंग मिस्टेक भी दे दी, और इधर शिपिंग लाइन को भी शिपिंग लाइन इंस्ट्रक्शन दी, उस टाइम भी हमने कुछ डिटेल्स डिफरेंस दे दी, ठीक है। तो डिटेल मिसमैच हो सकती है, उसमें हो सकता है कंटेंट नंबर गलत हो गया हो, वॉल्यूम गलत हो गया हो, वेट गलत हो गया, तो इन इसकी वजह से एक ERROR ERROR जनरेट होती है, उसे बोलते हैं EGM ERROR. तो जो EGM ERROR आती है तो हमें हमारे जो बेनिफिट होते हैं ड्रॉबैक वो रुक जाता है। और दूसरा क्या होता है, जब हम एमईआईएस का जो इंसेंटिव मिलता था तो वहां पे वो एलिजिबल नहीं होता, उसमें EGM ERROR आती है। अभी तो करंटली एमईआईएस का जो है वो प्रीवियस दिसंबर 2020 तक पे ही अप्लाई हो रहा है, नए शिपिंग बिल पे नहीं हो रहा है। आरओडीटीपी स्कीम होगी तो पुराने शिपिंग बिल पे एमईआईएस अप्लाई हो रहा है, ठीक है। सो गाइज आज के सेशन में हमने जाना कि EGM होता क्या है। So thank you for watching the session, have a nice day.